अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम सर्दियों की ख़ास रेसिपी लेकर आए हैं जो हर घर बनती है और छोटे से बड़े तक सब इसको शौक़ से बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर हमने ले लिए हैं ये आलू, बॉईल किए हुए आलू हैं। तो यहाँ पर हमने एक ग्रेटर ले लिया है, इस तरह से इसको ग्रेट कर लेंगे। अगर आप चाहें तो इसको मैशर से भी मैश कर सकते हैं, इसको बिल्कुल महीन मैश कर लें इस तरह से। ये रेसिपी एक बहुत ही अच्छी टेस्टी रेसिपी बनती है और आप इसको डेली नाश्ते में बना सकते हैं। बड़े छोटे सब इसको बहुत शौक से खाएंगे और आप चाहें तो इसको टिफ़िन में भी दे सकते हैं। तो यहाँ पर इस तरह से आलूओं को हमने ग्रेट कर लिया है। आलू पहले आप उबाल लीजिए, उबाल कर पानी में से निकालने के बाद थोड़ी देर फ्रीज़ में रख लें। फ्रीज़ में रखने के बाद ये इतने अच्छे ग्रेट होते हैं कि आप इनको आसानी से ग्रेट कर सकते हैं जब ये थोड़ा ठंडा हो जाए। तो फिर इसमें हम डालेंगे कुछ मसाले। तो यहाँ पर हमने डाली है ये बारीक कटी हुई प्याज मीडियम साइज़ की, दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, थोड़ा सा हरा धनिया और यहाँ पर कुछ बेसिक मसाले डालेंगे। तो यहाँ हमने डाली है ये चटनी, जो लहसुन की चटनी हर घर में होती है। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डालकर लाल चटनी, लाल मिर्च पाउडर डाल सकते हैं। तो यहाँ पर हमने डाला है ये सांभर मसाला वन टेबल स्पून और चाट मसाला वन टेबल स्पून। सांभर मसाला डालने से इसमें बहुत अलग यूनिक टेस्ट आएगा। और यहाँ पर अब हमने डाल दिया है टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। अगर आपके पास सांभर मसाला नहीं है तो आप ज़ीरा, पिसा हुआ ज़ीरा और गरम मसाला वो डाल सकते हैं। तो यहाँ पर अब हम इसमें डालेंगे चीज़। तो इस तरह से इसको चीज़ को डाल देंगे। अगर आपके पास क्यूब वाली चीज़ है, जैसी भी है, आप उसका यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा इसमें टेस्टी लगती है। तो यहाँ पर अच्छे से हमने चीज़ डाल दी है। वो आपकी मर्ज़ी है कि आप कितना डालना पसंद करते हैं। तो लगभग हमने यहाँ पर हाफ कटोरी के बराबर चीज़ डाल दी है। तो इसको रख देंगे एक तरफ, ये अच्छे से मिक्स करके। तो यहाँ पर हमने ले ली है एक बड़ी सी लोई आटे की। आप चाहें तो इसको मैदे से भी बना सकते हैं। हमने नॉर्मली आटा जो घर में गूंदा होता है उसी से इसको बनाएंगे। तो यहाँ पर बड़ा से लोई ले लेनी है और यहाँ पर हमने डाल दिया है आटा थोड़ा सा डस्ट करने के लिए। और इसको इस तरह से पहले हाथ से फैलाएंगे, फिर इस बेलन से इसको अच्छा बड़ा जितना ये फैल सकता है उतना इसको बड़ा बना लेंगे।
तो यहाँ पर जो हमने ये रोटी बेली है तो ना तो ये ज़्यादा पतली है और ना ही ज़्यादा मोटी है। बस आप इसको ये हिसाब से रखें कि ये मीडियम हो बिल्कुल। और बीच में इसको इस तरह से जो हमने ये आलू का मिक्सचर बनाकर रखा था, इस तरह से इसको बीच में हम फैला देंगे। बस फिर चारों तरफ से इस तरह से इसको उठाकर मिलाते जाएंगे। कहीं जगह नहीं छूटनी चाहिए, कहीं से आलू दिखाई दे। बस इस तरह से ही इसको यहाँ से भी मोड़कर दबा देंगे। तो यहाँ पर बहुत हल्के हाथ से इसको आहिस्ता आहिस्ता फैलाना है। देखिएगा कितने अच्छे शेप में ये बन चुका है। और बस थोड़ा सा डस्ट इसको आटे का लगाकर इसको बहुत हल्के हाथ से बेलेंगे, जिससे कि आलू चारों तरफ फैल जाएं अच्छे से और ये बिल्कुल भी फटे नहीं। इसीलिए हमने यहाँ पर थोड़ा बड़ा, जितना रोटी बनती है उससे बड़ा आट, आटे का पेड़ा लिया था। तो यहाँ पर हमने लोहे का तवा रख दिया है गरम करने के लिए, जो गरम हो चुका है। और यहाँ हमने डाल दिया है ये पराठा। ये आप सुबह में चाय के साथ खाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। बस जब ये एक तरफ से सिक जाए तो दूसरी तरफ से भी इसको इस तरह से ही सेक लेना है। वो आपकी मर्ज़ी है कि आप बटर, देसी घी या फिर तेल में सेकना चाहें तो यहाँ पर हमने बटर में इसको सेक सेकना है। मीडियम लो फ्लेम पर ही इसको सेकना है, जिससे कि अंदर तक सीके और ये बहुत ही अच्छे से सिक जाता है। आप जितने लो फ्लेम पर इसको सेकेंगे उतना ही इसमें अच्छा कलर आएगा। ये देखिएगा, ये बहुत ही अच्छा और टेस्टी पराठा बनकर तैयार होता है। फ्रेंड्स, आपको याद दिला दें, अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कर दें, सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे कि हमारी रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो इस तरह से बस इसको अलट पलट करके अच्छे से सेक लेना है। और यहाँ पर ये अच्छे से सिक चुका है, हमने इसको प्लेट में निकाल लेना है। और जब ये थोड़ा हल्का सा, बहुत हल्का सा ठंडा हो जाए तब इस पर हम और चीज़ डालेंगे। ऊपर से इसमें और चीज़ डाल दें। बच्चे चीज़ को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। पहले हम इसके इस तरह से पीस बना लेंगे, वो आप अपने मन मुताबिक बना सकते हैं। इस तरह से हमने इसके चार पीस बना लेने हैं।
तो यहाँ पर ये देखिएगा, मैं आपको खोल के दिखाती हूँ कितना अच्छे से इसमें ये स्टफिंग भरी हुई है चारों तरफ अच्छे से। बस इसके ऊपर अब हम डाल देंगे कुछ ग्रेट करके चीज़। गरम परांठे पर ही डालें, जिससे कि ये चीज़ जो हम डालेंगे तो वो आराम से अपने आप मेल्ट हो जाए। तो यहाँ पर तैयार है बहुत ही ज़बरदस्त रोज़ डेली खाए जाने वाला aalo ka paratha. तो फ्रेंड्स, आप हमें ज़रूर बताइएगा कमेंट करके कि आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। बड़े छोटे बच्चे सब इसको बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं और सर्दियों में ख़ास तौर पर ये घर घर बनाए जाते हैं क्योंकि नए आलू आते हैं, इस वजह से हर कोई इनको पसंद करता है। अल्लाह हाफिज़।